नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Nursing, Pharmacy, कृषि व अन्य कोर्स में एडमिशन के लिए choice filling शुरू। Kudhani में 2020 की तुलना में कम रहा मतदान प्रतिशत। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की पुण्यतिथि आज। Giriraj singh ने की रोहिणी आचार्य की तारीफ। एशिया कप के लिए पाकिस्तान आए भारतीय टीम, रमीज राजा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की पुण्यतिथि आज। संविधान के निर्माता एवं भारत रत्न बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की आज पुण्यतिथि है। इस दिन देश भर में उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की जा रही है। राजधानी दिल्ली में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला, नेता विपक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे समेत कई बड़े नेताओं ने भी अंबेडकर को श्रद्धांजलि दी है। इसके साथ ही बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने भी उन्हें श्रद्धांजलि देते हुए एक ट्वीट शेयर किया है और कहा है कि अपने अतुलनीय जीवन संघर्ष, ज्ञान और चेतना से करोड़ों वंचितों व उत्पीड़ितों की सामाजिक व आर्थिक समानता और उत्थान के प्रतीक तथा मुक्तिदाता बने संविधान निर्माता, समाज सुधारक, कानूनविद बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को उनके महापरिनिर्वाण दिवस पर भावभीनी श्रद्धांजलि। ग्राम कचहरियों में हर 10 में से 8 मामलों का हो रहा निपटारा। रिपोर्ट के मुताबिक वैसे मामले जो राज्य के ग्राम कचहरियों में आते हैं उनमें से 10 मामलों में से 8 का निपटारा कर विवादों को सुलझा दिया जाता है। बता दें कि दोनों पक्षों की समस्याओं के प्रारंभिक स्तर से ही समस्या का समाधान मिल जाता है। जानकारी के लिए बता दें कि 2021 से 22 और 2022 से 23 के नवंबर माह में जितने भी मामले ग्राम पंचायतों में आए हैं उनमें से इक्यासी फीसदी समस्या का समाधान निकालते हुए ग्राम पंचायत के द्वारा अपना निर्णय बता दिया गया है। बता, बताते चले कि मिली रिपोर्ट के अनुसार उपरोक्त अवधि में करीब 38 जिलों के 8061 ग्राम कचहरियों में कुल तीन दशमलव इक्यासी लाख आठ सौ चौबीस बैठकें हुई हैं, जिसमें से एक लाख अड़तालीस हजार तीन सौ दो मामलों को सुलझाया जा चुका है। खुशी अपहरण कांड की CBI जांच। Patna हाईकोर्ट के न्यायमूर्ति राजीव रंजन प्रसाद की एकल पीठ के द्वारा बिहार के मुजफ्फरपुर में ब्रह्मपुरा निवासी राजन सिंह की 6 वर्षीय बच्ची खुशी के अपहरण के मामले पर सुनवाई करते हुए इसके जांच की जिम्मा CBI को सौंप दिया गया है और जल्द से जल्द मुजफ्फरपुर के एसएसपी जयकांत को अपहृत बच्ची का पता लगाने का आदेश दिया गया है। इसके साथ ही हाईकोर्ट के द्वारा एसएसपी को यह भी निर्देश दिया गया है कि इस मामले को लेकर लापरवाही बरतने वाले तीनों अपराधी आईओ दिव्यानंद, थानेदार सह दूसरे आईओ अनिल कुमार गुप्ता और सुपरविजन करने वाले तत्कालीन नगर डीएसपी राम नरेश पासवान की भूमिका की जांच की जाए। Kudhani में 2020 की तुलना में कम रहा मतदान प्रतिशत। बीते दिन Kudhani विधानसभा का उपचुनाव 13 प्रत्याशियों के बीच संपन्न हुआ, लेकिन अगर आंकड़ों को देखें तो इस चुनाव में मतदाता की संख्या 2020 की तुलना में 6% कम रही। बता दें कि 2020 में Kudhani के 3.11 लाख मतदाताओं में से करीब चौसठ दशमलव नब्बे प्रतिशत लोगों ने मत दिया था, लेकिन इस चुनाव में सत्तावन दशमलव नब्बे प्रतिशत लोगों ने मत दिया। बता दें कि इस चुनाव के दौरान शराब पीने पिलाने को लेकर करीब एक सौ चौवन मामले सामने आए हैं, जिनके खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई है। जानकारी के लिए बता दें कि इस चुनाव के लिए Kudhani में कुल 320 बूथ बनाए गए थे। वहीं Kudhani विधानसभा उपचुनाव के लिए खड़े हुए तेरह प्रत्याशियों में एक भी प्रत्याशी महिला नहीं थी। राजस्व कर्मी को सैनिक की विधवा से घूस लेना पड़ा भारी। बिहार में भ्रष्ट अधिकारियों के खिलाफ आर्थिक इकाई की कार्रवाई तेज हो गई है। इसी कड़ी में एक वीडियो वायरल हुआ है। बता दें कि यह वीडियो बांका जिले के बौंसी अंचल का है, जहां एक सैनिक की विधवा से एक अधिकारी घूस लेता नजर आ रहा है। दरअसल जमीन का म्यूटेशन करने वाले राजस्व कर्मी फिरोज आलम ने म्यूटेशन के नाम पर महिला से दो लाख रुपए मांगे थे। इस दौरान सैनिक की बेटी के द्वारा इस घटना का वीडियो बना लिया गया और उसकी वायरल कर दिया गया। जब यह मामला डीसीएलआर तक पहुंचा तब कर्मचारी की मुसीबत बढ़ गई। डीसीएलआर के द्वारा जल्द ही सारी जानकारी हासिल कर उस अधिकारी को निलंबित कर दिया गया। Nursing, Pharmacy, कृषि व अन्य कोर्स में एडमिशन के लिए choice filling शुरू। बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद की ओर से Nursing, Pharmacy, कृषि व अन्य कोर्स में एडमिशन के लिए choice filling शुरू कर दी गई है, लेकिन इस प्रक्रिया में वही अभ्यर्थी शामिल हो सकते हैं जो बिहार संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2022 में सफल हुए हो। जानकारी के लिए बता दें कि PCM, PCB, PCMB, CBA, PCA, MBA, MCA के लिए स्टूडेंट्स 8 से 14 दिसंबर तक रजिस्ट्रेशन व choice filling भरेंगे। इस ग्रुप के स्टूडेंट्स के लिए आवेदन की तारीख 8 दिसंबर से शुरू हो रही है, जो कि 14 दिसंबर 2022 तक चलेगी। वहीं फर्स्ट राउंड का आवंटन रिजल्ट 20 दिसंबर और सेकंड राउंड का आवंटन रिजल्ट 29 दिसंबर को जारी किया जाएगा। इसके साथ ही जो अभ्यर्थी फर्स्ट राउंड में सेलेक्ट होते हैं वो 21 से 23 तक और सेकंड राउंड वाले अभ्यर्थी 30 से 31 दिसंबर तक एडमिशन ले सकते हैं। इसके अलावा वो बच्चे जिन्होंने सीबीए, पीसीए, एमबीए, एमसीए के लिए रजिस्ट्रेशन करवाया है उनका फर्स्ट राउंड का रिजल्ट और सेकंड राउंड का रिजल्ट 19 दिसंबर और 28 दिसंबर को जारी किया जाएगा। Patna में जल्द ही मिलने लगेगा डिजिटल करेंसी। जल्द ही अब बिहार की राजधानी Patna में भी डिजिटल करेंसी मिलने लगेगी। जानकारी के लिए बता दें कि रिजर्व बैंक की ओर से डिजिटल रुपया के लिए एक पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया गया है, जिसमें रिजर्व बैंक की ओर से आठ बैंकों को चुना गया है, लेकिन ये सभी बैंक दो चरणों में कार्यान्वयन करेंगे। बताते चले कि पहले चरण के अंतर्गत जिन बैंकों को चुना गया है उनमें मुंबई, नई दिल्ली, गंगटोक, बेंगलुरु, भुवनेश्वर, गुवाहाटी, Patna, लखनऊ, शिमला, हैदराबाद, इंदौर, अहमदाबाद और कोची शामिल हैं। आरबीआई के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार यह डिजिटल करेंसी भी कागजी मुद्रा के ही समान होगा। फरार IPS Aditya Kumar के खिलाफ SIT गठित। एक बार फिर फरार IPS Aditya Kumar की परेशानियां बढ़ने वाली है, जहां एक तरफ बिहार पुलिस उनके खिलाफ वारंट जारी की है, आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा भी उनकी संपत्ति का कुर्की की तैयारी शुरू कर दी है, तो वहीं दूसरी ओर अब यूपी पुलिस भी फरार IPS Aditya Kumar को पकड़ने के लिए नई SIT टीम गठित की है, जिसकी सूचना यूपी पुलिस के द्वारा आर्थिक इकाई विभाग को भी दे दी गई है। जानकारी के लिए बता दें कि बीते शुक्रवार को विशेष कोर्ट की ओर से आदित्य कुमार के खिलाफ इश्तेहार जारी किया गया था, जिसे आर्थिक इकाई की टीम के द्वारा उनके सगुना मोड़ के समीप स्थित आवास पर धारा बयालीस की प्रक्रिया के तहत चिपकाया गया है।
बिहार के इस शहर में Bruce Lee तैयार करने आए विदेशी कोच। वैसे बच्चे जो कराटे सीखने चाहते हैं उनके लिए सुनहरा मौका है। बिहार के मुजफ्फरपुर जिले में कराटे के माहिर कोच और नीदरलैंड्स के खिलाड़ी ग्रैंड मास्टर कंचो स्टार पहुंचे हैं, जो यहां आकर बच्चों को कराटे की ट्रेनिंग दे रहे हैं। इस दौरान उन्होंने बच्चों को प्रतिद्वंदी के वार को डिफेंड करने के साथ साथ उन पर हमला करने के भी कई तरकीबें सिखाई हैं। यह सारी ट्रेनिंग उनके द्वारा मुजफ्फरपुर में आयोजित सेमिनार रास वर्ल्ड में दी जा रही है। वहीं इस सेमिनार के आयोजित होने के बाद रास वर्ल्ड की शिल्पी सोनम के द्वारा बताया गया है कि बच्चों की रुचि को देखते हुए इस कार्यक्रम का आयोजन अब समय समय पर किया जाएगा। Misa Bharti ने शेयर किया भावुक पोस्ट। बीते दिन आरजेडी के सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव का किडनी ट्रांसप्लांट सफलतापूर्वक हो गया। वहीं Misa Bharti के द्वारा एक पोस्ट शेयर किया गया है जो कि काफी भावुक है। Misa Bharti ने लालू के होश में आने के बाद उनसे मुलाकात की और इस मुलाकात के बाद ही Misa Bharti ने एक भावुक पोस्ट शेयर किया। बता दें कि Misa Bharti ने पोस्ट शेयर करते हुए लिखा है कि आईसीयू में पापा से कुछ देर के लिए मिलने के लिए अनुमति मिली। परिवार में सभी पापा और रोहिणी की कुशलता के लिए चिंतित थे, इसलिए ऑपरेशन के बाद पापा से मिलना बहुत ही भावुक करने वाला पल था। पापा ने रोहिणी की कुशलता के बारे में पूछा, फिर धीरे धीरे बोलते हुए पुरानी बातें याद करने लगे। बिहार कांग्रेस का अध्यक्ष बनने के बाद पहली बार बोले Akhilesh Singh. राज्यसभा सांसद और पूर्व केंद्रीय मंत्री डॉक्टर अखिलेश प्रसाद सिंह को बिहार कांग्रेस का नया अध्यक्ष चुना गया है। बता दें कि बिहार कांग्रेस के अध्यक्ष पद पर बैठने के बाद पहली बार Akhilesh Singh ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि उनकी पहली प्राथमिकता इस पर है कि पार्टी को कैसे धारदार और सशक्त बनाया जाए। बिहार में एक बार फिर से कांग्रेस को सशक्त बनाना है और यह मेरी पहली प्राथमिकता है, ताकि बिहार कांग्रेस अपने सहयोगियों के साथ और भी मजबूती से खड़ा रह सके। इसके साथ ही उन्होंने बीजेपी पर हमला करते हुए कहा कि आने वाले लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव में महागठबंधन बीजेपी को पूरी तरह से सुपड़ा साफ कर देगा। Giriraj singh ने की रोहिणी आचार्य की तारीफ। बीते दिन Lalu Yadav का सफलतापूर्वक किडनी ट्रांसप्लांट किया गया और अब वे फिलहाल आईसीयू में हैं। बता दें कि Lalu Yadav की किडनी देने वाली कोई और नहीं बल्कि उनकी दूसरी बेटी रोहिणी आचार्य है। वहीं दूसरी ओर Giriraj singh ने रोहिणी आचार्य की तारीफ करते हुए अपने सोशल मीडिया पर एक ट्वीट शेयर किया है। बता दें कि उन्होंने ट्वीट करते हुए रोहिणी आचार्य की एक तस्वीर लगाई है और कैप्शन में लिखा है कि बेटी हो तो रोहिणी आचार्य जैसी, गर्व है आप पर, आप उदाहरण होंगी आने वाली पीढ़ियों के लिए। शराबबंदी पर शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर का बड़ा बयान। बीते दिन बिहार के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर हाजीपुर में जिला शिक्षा कार्यालय के ऑफिस पहुंचे, जहां उनका जोरदार स्वागत किया गया। इस दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए बिहार में शराबबंदी को लेकर अपना बयान दिया। उन्होंने कहा कि जो लोग शराबबंदी पर सवाल उठा रहे हैं वे सभी नफरतवादी लोग जाएं और मोहब्बतवादी लोग आएं। मुख्यमंत्री ने शराबबंदी करके एक अच्छी पहल की शुरुआत की है, इसमें लोगों को सहयोग मिलना चाहिए, लेकिन इसमें कोई कमी है जो चिंताजनक है। शिक्षा ही एकमात्र ऐसी चीज है जिससे आदमी, राज्य और देश के अंधकार को दूर किया जा सकता है। हर बात के लिए कार्यवाही अगर मानसिकता बन जाएगी तो यह ठीक बात नहीं है।
एशिया कप के लिए पाकिस्तान आए भारतीय टीम, रमीज राजा। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के मुखिया रमीज राजा ने बीबीसी के एक कार्यक्रम में एशिया कप की मेजबानी और वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की हिस्सेदारी को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि बीसीसीआई के द्वारा इस मामले को लेकर हंगामा खड़ा किया गया है। यह एक अफवाह था कि भारतीय टीम एशिया कप के लिए पाकिस्तान जा सकती है, लेकिन बीसीसीआई सचिव जय शाह ने इसको लेकर कहा कि टीम इंडिया पाकिस्तान नहीं जाएगी और वेन्यू को शिफ्ट करने की कोशिश की जाएगी। उसके बाद पीसीबी की तरफ से वर्ल्ड कप में न आने की बात कही गई थी, लेकिन इस तरह के कदम से आईसीसी को झटका लग सकता है। राजनीतिक गतिविधियों को दूर रख एशिया कप के लिए पाकिस्तान आए भारतीय टीम। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी मंगलवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी Patna में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां मंगलवार को पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है राजेश सोंथालिया, रविशंकर, सलीम, सबाना कौसेर, प्रभाकर कुमार, नुन्नू गोलू कुमार, सुशील कुमार, शशि, धीरेन्द्र कुमार, ऋषिदेव, बाबूलाल मरांडी, जयंती राज, रणधीर कुमार, पूजा कुमारी, कुलदीप कुमार, धीरज कुमार। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Kudhani में किस पार्टी के जीतने की प्रबल संभावना है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।